ु ben हैेलो वैलकम टु माय चैनल जैसा कि आप सभी देखा हुआ कि रेरियो डी थृ क्लब में ्ूजी कार्ड्स आ गए हैं तो यह रेरियो ूजी कार्ड्स क्या है। इन्हें आप कैसे यूज कर सकते हैं। इन्हें कैसे AJ Player Cards यूज करेंगे, इनके Points कैसे मिलेंगे और इन्हें आप Contest में कैसे Join कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको OG Cards के बारे में सारे Doubt क्लियर कर दूँगा अगर आपने इस वीडियो को पूरा देखा तो OG Cards related आपके पास कोई डाउट नहीं रहेगा और सारे क्लियर हो जाएंगे लेकिन अगर आप मेरे चनल पर नए हैं तो चनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकान जरूर प्रेस कर देना तो चलिए मैं आपको अपनी मुवाइल के स्क्रीन में ले चल के रेरियो ओजी कार्ट के बारे में बताता हूँ तो रेरियो ने अपना इंटरफेस चेंज किया है और डे बाई डे अपडेड कर रहा है जैसा कि आप देख रहे हैं अभी इन्होंने अपने होम पेज में ही आपका बैलेंस आपके पास प्लेयर कार्ट कितने हैं गेम अपकमिंग गेम कौन कौन से हैं और बहुत सारी चीजे इन्होंने दिखाना सुरू कर दिया है तो चलिए मैं आपको एट विजर पूरी बात समझाता हूँ Radio D3 Club ने T20 World Cup के सुरू होती ही बहुत सारी इंटरफेस में चेंज किये हैं तो अगर आपको इंटरफेस की बारे में जाना है तो आप मेरे चनल में जाके चेक कर सकते हैं अभी मैं स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे जाओंगा नीचे आ गया यहां OG Cards लिखा है OG Cards में क्लिक करूंगा और अब आपको हिंदी में पूरी तरह समझाओंगा जैसा कि आप देख रहे हैं लिखा हुआ है इंटरफेसिंग OG Cards त्री टाइपस के लिखा है त्री Cards होते हैं बेटरंस टाइटनस और गोट इनको तीन कटेगरी में बाटा गया है जो OG Cards हैं और लेकिन इनमें भी Black, Gold, Silver और Black होगा वो मत भूलना वो तो होना ही है और उसी की अधार पे points मिलेंगे तो अब और आगे चलते हैं और आपको briefly हिंदी में समझाता हूँ A to J तो आपको पहले क्या करना है कि आपको वह ऐसा player choose करना है जो की contest में खेले या फिर जो match में खेले इसा player choose करना है जो की match में खेले इसमें भी तीन लोगों की टीम बनाना है OG Cards बिल्कुल सेम D3 की तरह है लेकिन इसमें points कैसे मिलेगा आपको मैं वह समझाने के लिए कोसिस करता हूँ और सबसे पहले मैं बतायता हूँ कि OG Cards चार देशों की OG Cards launch किये हैं रेरियों ने इंडिया, पाकिस्तान, इंग्लैंड और साउध अफरीका तो मतलब जब इन इन टीमों के match होगे तब इन OG Cards को use कर सकोगे लेकिन सबसे बड़ी एन अच्छी बात ये है और यहीं पर आपको समझ में आ जाएगी की OG Cards क्या है अब चलिए मैं आपको बताता हूँ सबसे लाश में आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखाय प्लेइंग पोजीसन तो बस यहीं से समझो जैसा की है बिरेंदर सहबाग ब 50 पॉइंट मिल जाएंगे तो मतलब इसने प्लेइंग पोजीसन की बात है OG Cards क्या हो गया कौन किस पोजीसन में खेलेगा तो यह पोजीसन कौन डिसाइड किया है यह रेडियो ने खुड डिसाइड करके दिया है कि इन इन प्लेयर्स की यह पोजीसन है तो अगर इंडिया कुंबले कितना है यहां पर बॉदर नंबर फॉर तो अक्षर पर ट्रेल जितने विकेट लेगा तो अनिल कुंबले के खाते में वह सामिल हो जाएगा तो यह हो गया OG Cards का पॉइंट सिस्टम अभी आपको समझ में नहीं आए तो अभी नीचे जाओंगा तो और ब्रीफली समझ में आ जाएगा आपको अभी यहां पर मैंने मोटा-मोटा आपको समझा दिया अभी यह काम कैसे करता है काम कैसे करता है जैसे कि मैंने पहले बताया कि बैटर नंबर वन अगर सहवाग है और इंडिया टीम का केल राहूल है तो अगर के जो मेनी स्ट्राइक में होगा बेटर नमबर 1 होगा जो 9 इसटाइक में बेटर नमबर 2 उसके बाद जो आउट होगा तो कोई निया player आएगा वो बैटर नमबर 3 होगा तो बैटर नमबर 1 जैसे अकर केल राहूल में इस्ट्राइक में नेचे चल आता हो तो आपको पूरी बात clear समझ में आजा जाएगी बस इसमें position का किया किस position में खेलेगा तो real real tog player में गौइम हो जाएगा आपकिस्तान की तरफ कोई बॉलार नंबर में ऑमिर है ढार धार महम्मध आमीर रहा गहर 134 पॉइंट अगर मुहम्मद आमिर को मिलते हैं तो वो उमर गुल के खाते में हो जाएंगे तो मतलब उमर गुल को 134 पॉइंट मिल जाएगा तो यह हुआ बैट्स मेन और बॉलर का पॉइंट सिस्टम OG Cards क्या है आप लोग सोच रहे होंगे लेकिन अभी तक आपको कुछ न कुछ समझ में आ गया होगे कि OG Cards क्या है मतलब प्लेंग पोजीशन है प्लेंग पोजीशन को स्विफ्ट करना इंटरचेंज करना या एक्सचेंज करना मतलब किसी के दूसरे के बदलें दूसरे को पॉइंट मिलना यह हो गया OG Cards तो चलिए अब मैं नीचे आ गया इनका ब्रीफली मैं एक्स्प्लेइन करता हूँ आपको जैसा की हिंदी में समझाओंगा तीन प्रकार के OG Cards में क्या अंतर है अभी तक सभी तीन प्रकार के OG Cards जैसा की Titan है और Goat है और Veterans है यह DT पर समान बेवहार किया जाएगा अभी तक इसमें कोई बदलाव नहीं किये गए है तो आप लोग यह मत सोचना कि Veterans है, Titan है, Goat है तो इनमें ज्यादा Points मिलेगा अभी इसमें कोई Changes नहीं है अभी यह Normal है और Normal Point System में ही Count होगा ओके तो अभी इनमें कोई Differences नहीं है बस इन्होंने अपनी Category बना रखा है कि कौन Titan होगा, कौन Veterans होगा, कौन Goat होगा तो चलिए दूसरा Point आपका डाउट लेते हैं, दूसरा डाउट आपको क्या हो सकता है, विभिन बल्लेवाजी पदो के लिए OG Cards कैसे काम करता है, नमबर 1, नमबर 2, नमबर 3, नमबर 4 आध जैसे विभिन बल्लेवाजी पदो पर बास्तित मैच में खेलने बाले खिलाडि उसी स्थिती में बनाए गए रे आधार अंक उसी स्थिती के OG Cards को दरसाएंगे, जैसा कि नमबर 3 पर कोहली अगर बैटिंग कर रहा है, नमबर 3 पर यहाँ पर यूसुप पठान को OG Cards है, तो जो इतना कोहली रन मनाएगा, वो यूसुप पठान को मिल जाएगा, तो चलि साहिन साहिन फ्रीदि ने बॉलिंग किया और नमबर 4 पाकिस्तान की नमबर 4 बॉलिंग पजीशन दी गी है, पाकिस्तान की Old Baller उमर को दी गयी है, तो जितने पॉइंट्स मिलेंगे, वो सारे पॉइंट्स उमर गुल के खाते में सामिल हो जाएंगे, तो बस यही है, नमब बालिंग मैच में जो बिकेट कीपर के लिए क्या है कि बीगेट कीपर की इस्थिति के लिए औजी काड़S कैसे काम करता है आप लोग सोच रहे होगे तो बिकेट कीपर की स्थिती में बास्तिविक मैच में जो बिकट कीपर है सपोस्ट अभी रिजवान खेलता है पाकिस्तान की तरफ से तो वह जितने पॉइंट्स बनाएगा वह अभी कामरान अकमल का ओजी कार्स आया तो कामरान अकबल के खाते में सामिल हो जाएगा तो इन्हों यह उनने रेड्य़ ने नएक और पाकिस्तान का ओजी कार्स अभी दिया है फिल्हाल तो चलिए वह Li और उगला हैं और क्या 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 है और आरव कर्स में अल्रांडर प्द झाल ऑजी कार्स कैसे काम करता है मत्फ़र और और कोई खेले सब्सक्रीभा केकर और कोई नहीं दिया गया है यह तो बैट्समें या फिर बॉलर या फिर बिकेट कीपर तीन चीज के लिए ही यहाँ पे पॉइंट सिस्टम डिसाइड है और राउंडर के लिए कोई पॉइंट सिस्टम यहाँ पे कोई अलग से कंडिशन नहीं दी गई है अभी एक दो डौट और है जो आपको आएंगे और आपको में क्लियर करना चाहता हूं और अभी बताना चाहता हूं तो चलिए अगला प्रवियों की समान बल्लेवाजी गेदबाजवी की इसी में कोई परिवर्तन होता है तो आप लोग यह मत सोचना की नंबर तीन पर कोहली खेलता है तो वह हमेसा ही खेलेगा कभी अगर वह चेंज हो जाएगा सपोज़ नंबर तीन पर सूर्क मार यादा हो जाएगा तो अ वह इवान पुठान के खाते में सामिल हो जाएंगे तो ओजी कार्ड कुछ बल्लेवाजी गेदबाजी की पुजीशन पर आधारी थे पूरा मतलब पूरा ओजी कार्ड बल्लेवाजी गेदबाजी की पुजीशन से ही होगा और ओजी कार्ड में इसी आधार पर पॉइंट तो जरूर देखना तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई थिंक्यू फर वाचिंग